नमस्कार, मैं हूँ पायल गुडिया राज़नीती में बेशब भारत और पाकिस्तान के रिष्टे मधुर ना हो लेकिन कुर्केट के मैदान पर कई बार ऐसा देखा गया है कि जब दोनों टीमों के खिलाडियों ने एक दूसरे की मदद की एक दूसरे का हाल जाना पीनर सकलेन मुष्टाक का दिल जीत या था द्रसल हाली में सकलेन मुष्टाक ने दादा की तारीव करते हुए ये किस्सा साजह किया सकलेन ने अपने पुराने दिनों को याद करते हुए एक किस्सा बताया जब भारत में इंगलेंड का दौरा किया था उस समय में ससेक्स के लिए खेल रहा था भारते टीम का ससेक्स के साथ तीन दिवसी अभ्यास मैच था और गांगुली उस मैच में नहीं खेल रहे थे मुझे लगता है कि ये 2005 ये 2006 की बात थी तब मेरे दोनों घुट्रों की सरज़री हुई थी और मैं करीब 36-37 सप्धा तक बिस्तर पर पड़ा था सरज़री के बाद मैं वापसी कर रहा था और सौरव उस मैच को देखने आये थे ससेक्स बल्ले बाजी कर रहे थी और सौरक की नजर ससेक्स के बालकनी पर पड़ी उसके बाद गांगोले एक ड्रैसिंग रूम में आए और उन्होंने मुझे कॉफी का ओफर दिया था मेरे घुट्रे और मेरे परिवार के बारे में मुझसे हाल चाल जाना फिर हमने बात चीज करनी शुरू कर दी वे करीब 40 मिनट तक मेरे साथ बैठे और इस दोरान उन्होंने मेरा दिल जीत लिया वैसे ये सच्चाई है कि भारत और पाकिस्तान के कई खिलाडियों में बड़ा दोस्ता आना था ऐसा है एक वाक्या और भी है एक बार भारत पाक का एक मैच हो रहा था तब पाकिस्तान की कप्तान इंजमाम अपने मोचापे के लिए बड़े मशूर थे तो उस मैच में एक भारती फैन ने इंजमाम को आलू कह दिया था इसके बाद इंजमाम उस इंसान को मारने के लिए चड़ गए थे इसके बाद मामला पुलिस के पास पहुँचा तब सच्चिन ने पुलिस से इंजमाम को बचाया था और ये कहा था कि अगर इंजमाम को पुलिस पकरती है तो उनका करियर खत्म हो सकता है उसके बाद इंजमाम ने हमेशा सच्चिन का एहसान माना लेकिन अब राज़नीती के साथ सथ पुलिस की रिष्टे में खटास आई है अब अफ्रीदी खुलियाम भारत को भला बुरा कहते है लेकिन पाकिस्तान के कई पुराने खिलाडी अब भारते खिलाडियों की काफी तारिफ करते हैं सकलेन और गांगली तो कई बार एक दूसरे के खिलाफ खेल चुके है तो सकलेन की तारिफ के बाद ये साफ है के इस पाक दिगज के दिल में भारते खिलाडियों के लिए कितनी इज़त है तो जिस तरह से सकलेन इंजमाम जैसे खिलाडी भारते खिलाडियों की इज़त करते हैं उनका सम्मान करते हैं उमीद करेंगे कि आज की फीड़ी उसे आगे बढ़ाए